नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल के अंदर आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर भगवान भोलेनाथ के परम भक्तों की और सर्वश्रेष्ठ भक्तों के अंदर किसी का नाम आता है तो दोस्तों वह रावण का आता है। दोस्तों, भगवान शिव का रावण जिस प्रकार से राक्षस था, लेकिन भगवान शिव का परम भक्त रावण ही माना जाता है। दोस्तों, रावण को वैसे राक्षस की श्रेणी में कहा जाता है और उसके कामों से दोस्तों उसे रावण का दर्जा प्राप्त है। लेकिन दोस्तों वह क्रम और धर्म से वह ब्राह्मण था और उसने उसको अनेक प्रकार की तंत्र विद्याएँ प्राप्त थी और कई प्रकार के तंत्र विद्याओं के माध्यम से रावण ने सोने की लंका का निर्माण किया, कई जादू का निर्माण किया और कई प्रकार की सिद्धियों और शक्तियों का निर्माण किया, क्योंकि दोस्तों उसके ऊपर साक्षात भोलेनाथ का हाथ था। तो दोस्तों कुछ ऐसे मंत्र और ऐसी विधि है जो रावण के द्वारा की जाती थी। आज के समय दोस्तों धन प्राप्ति के लिए, अपने घर परिवार को उत्तम रखने के लिए आप उनमें से कुछ मंत्रों का जाप करके या कुछ सिद्धियों को प्राप्त करके अपने जीवन के अंदर वह सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं जो आप चाहते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको रावण के उन मंत्रों के बारे में बताएंगे, लेकिन दोस्तों आपको पहले पता होना चाहिए कि देवों के देव महादेव माने जाते हैं, जिनका परम ज्ञानी, परम बलवान और लंकापति रावण भी उनका भक्त था, जिन्हें भोलेनाथ कहा जाता है। और दोस्तों भोलेनाथ की कृपा जिस भक्त के ऊपर हो जाती है, समझ लीजिए उसके वारे न्यारे हो जाते हैं, उसको उसके घर परिवार के अंदर भी कोई दिक्कत नहीं रहती है। तो दोस्तों आप क्या करें, इस मंत्र को दोस्तों जाप करते समय आपको ध्यान रखें, इसके हेतु आपको 21 दिनों का चयन करना होगा। 21 दिनों के बिना इस मंत्र का जाप या इस विधि का जाप नहीं किया जाता है। इस विधि को चाहे कोई पुरुष हो चाहे महिला हो, कोई भी कर सकता है, लेकिन आपको 21 दिन तक लगातार आपको करना है। इसीलिए एक विशेष प्रकार के समय का आप चयन कर लें, जैसे कि अगर आप सुबह के समय जाप करना चाहते हैं तो सुबह के समय का चयन कर लें और शाम के समय करना चाहते हैं तो शाम के समय का चयन कर लें। उसके बाद दोस्तों 24 घंटे बीतने से पहले पहले आप उस समय के अंदर बैठकर उस मंत्र का जाप कर लें, ताकि 21 दिनों के अंदर आपके पास सिद्धि और ऊर्जा का निर्माण होगा, जिसकी वजह से आपको उस मंत्र का फायदा मिलेगा। तो दोस्तों इस मंत्र को जाप करने से पहले आपसे निवेदन यह भी है कि इस मंत्र का जाप करते समय आप ज़्यादा से ज़्यादा काला कपड़ा ही पहने, क्योंकि दोस्तों रावण को यह सिद्धि काला कपड़ा पहनने के बाद ही मिली थी। अगर आपके आपके काला कपड़ा नहीं है तो काला दुपट्टा या काली टोपी या कुछ भी ले जो अपने माथे पर आप रख दें तो भी आपको उसी प्रकार से माना जाता है। इसी के साथ ही आपको एक काले धागे की आवश्यकता पड़ेगी, जो कि तंत्र सिद्धियों को बांधने के लिए और साथ ही साथ आपके घर परिवार की समस्याओं को दूर भगाने के लिए, क्योंकि दोस्तों काले धागे के पास से नकारात्मकताएं अपने आप ही दूर रहती है। अब दोस्तों इनका जाप करते समय आप बैठ जाएं, किसी पूर्व दिशा की तरफ आपको मुख करने बैठना, इस बात का ध्यान रखें। और किसी भी घर के अंदर किसी भी कोने या किसी भी आंगन में बैठ जाएं, लेकिन आपका मुख पूर्व दिशा की तरफ होना चाहिए।
ऐसा करने के बाद दूसरा काम यह करें कि भोलेनाथ की तस्वीर या चित्र आपको आपके सामने की तरफ रखना चाहिए, जिससे क्या होता है कि साक्षात भोलेनाथ का आभास होता है और भोलेनाथ के समक्ष वह प्रार्थनाएं कर ली जाती है। अब ऐसा करने के बाद एक घी का या तेल का एक सुंदर सा दीपक जलाएं और उसके बाद पालथी मारकर आपको बैठ जाना चाहिए। और दोस्तों, पालथी मारकर बैठ जाने के बाद इस मंत्र का जाप इस प्रकार करना है। या देवी लक्ष्मी सर्वभूतेषु रूपायणी सरस्वती काम दक्षिणम मम कार्यम कुरुम कुरुम स्वः। इस मंत्र का आपको जाप करना है। दोस्तों यह मंत्र इसीलिए क्योंकि दोस्तों आप सोचते हैं कि धन प्राप्ति के लिए माता लक्ष्मी की आवश्यकता पड़ती है, तो दोस्तों बिल्कुल माता लक्ष्मी की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन बिना कामदेव के हमारे घर का, बिना विश्वकर्मा के हमारे घर और जीवन का निर्माण नहीं हो सकता। तो बिना बुद्धि अर्थात की सरस्वती, बिना सरस्वती के हमारे बुद्धि नहीं चलती, तो दोस्तों हम धन का सही उपयोग नहीं कर पाते हैं। इसीलिए सरस्वती देवी का भी आह्वान जरूरी होता है। तो रूपायनी अर्थात की हे रूपों की जिस प्रकार मायाजाल दोस्तों एक रूप के भांति गठा रहता है और इस मायाजाल से निपटने के लिए रूप की देवी परम सुंदरी हमारी इसके अंदर सहायता करती है। तो अगर आप इन तीनों देवियों का नाम लेके इस मंत्र का जाप करते हैं तो दोस्तों भोलेनाथ की कृपा मिलती है और अन्य देवी देवताओं की कृपा मिलती है। और इस मंत्र का जाप करने के बाद आपके जीवन के अंदर धन धान्य, बुद्धि, विकास, कौशल, किसी भी चीज़ की आपको कमी नहीं रहती और आपको अच्छी से अच्छी चीज़ें देखने को मिल जाती है। और दोस्तों इससे दूसरा यह है कि अगर आप इस भारी मंत्र का 21 दिन तक जाप करते हैं तो कहीं महिलाओं के मन में सवाल आएगा कि वह अपने दिनों के अंदर क्या करे। तो निश्चित तौर पर आप मंत्र का जाप कीजिए, बस जिन दिनों का गैप आता है उन गैप को लेकर आप अगले दिनों के तक पूरे 21 दिनों की आप तैयारी कर ले, आपको किसी प्रकार की कोई समस्याएँ नहीं आएगी। इसी तरह अगर आपसे इस प्रकार का मंत्र जाप नहीं होता और आप चाहते हैं कि भोलेनाथ की रावण के भांति कृपा आपके ऊपर भी बनी रहे और आपके घर परिवार के अंदर खुशियां रहे, तो आपको दूसरा उपाय इस प्रकार से करना है। आप क्या करें कि प्रत्येक सोमवार को ऐसे करके आपको 21 सोमवार तक इस विधि का जाप करना है। कोई सोमवार आपसे छूट जाता है तो भी कोई प्रकार की समस्या नहीं, अगले सोमवार को आप इस विधि को कर सकते हैं। दोस्तों आप क्या करें, पाँच बेलपत्र के पत्ते तोड़ लें। दोस्तों एक बेलपत्र में तीन पत्ते होते हैं, तभी वह पूरा बेलपत्र माना जाता है। इसी प्रकार पाँच बेलपत्र के आपको पत्ते तोड़ लेने चाहिए। और दोस्तों इन पत्तों को आप रविवार के दिन तोड़ लें तो बहुत अच्छा है। इन पत्तों को तोड़कर रविवार को रात को सोते समय अपने सिरहाने उन पाँचों पत्तों को रखना चाहिए। दोस्तों इससे पहले आप ध्यान रहे कि बेलपत्र के जो बीच का पत्ता उसके ऊपर आप एक स्वास्तिक या एक ओम, सबसे अच्छा तो ओम का चिन्ह रहता है, आप ओम का निशान बना दें और उसके बाद इन बेलपत्र में से प्रत्येक पत्ते पर आपको अपनी अलग-अलग समस्याएं आपको लिख देनी चाहिए। बीच के पत्ते पर आप ओम का ही चिन्ह बनाएं और इस प्रकार से आपको आपकी परेशानी या समस्याएं जो भी आ रही है एक लाल पेन की सहायता से उन पत्तों के ऊपर आप लिख लें।
और दोस्तों, उसके बाद रात को सोते समय आप अपने मन में बस एक ही चीज़, ना तो किसी प्रकार का आपको गलत कार्य करना है, ना किसी प्रकार का कोई आपको उस दिन किसी प्रकार का ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए सो जाना है। बस आप इस दिन ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करते और अपनी परेशानियाँ भगवान भोलेनाथ से बोलते हुए अपने तकिए के नीचे इन बेलपत्र को रख दें। दोस्तों, सोमवार के दिन जब आप सुबह उठे, उठने के बाद सबसे पहला काम यही करें, स्नान आदि करें, नित्य कामों से निवृत्त हो जाए और उस दिन जल के अंदर गंगा जल, और गंगा जल आपके पास नहीं है तो सोने का पानी अर्थात कि कोई भी पानी के अंदर सोने का गहना डुबा दे और उस पानी को स्नान कर स्वर्ण पानी कहा जाता है। अगर वह भी आपसे प्राप्त नहीं होता तो पानी के अंदर थोड़ा सा नमक डाल के स्नान करें ताकि नकारात्मकताएँ आपसे दूर रहे। और ऐसा करने के बाद दोस्तों उन पाँचों बेलपत्र को आप ले और एक तांबे के लोटे के अंदर शुद्ध जल भरें। उस जल के अंदर आप हल्के से काले तिल और एक चुटकी ही चावल आपको इसके अंदर डाल देने चाहिए। दोस्तों काले तिल आपके जीवन की नकारात्मकता, राहु केतु के दोष और भगवान शनिदेव जो कि भगवान शिव के अनन्य भक्त माने जाते हैं, उनकी सही दृष्टि आपके ऊपर बनती है। और चावल जिसे डालने से आपके जीवन के अंदर अखंडता की प्राप्ति होती है, धन धान्य का प्रवेश होता है और भगवान श्री गणेश भोलेनाथ के साथ आपके घर के अंदर रहने के लिए आते हैं। ऐसा करते हुए आप इन पाँचों बेलपत्र को जिनके ऊपर आपने मनोकामनाएँ लिखी है, वह भोलेनाथ के किसी भी मंदिर के अंदर जाकर ओम नमः शिवाय इस मंत्र का 11 बार जाप करते हुए इन बेलपत्र को चढ़ाएँ और उसके बाद आप वह जल भगवान भोलेनाथ को चढ़ाएँ। और दोस्तों जल चढ़ाने के बाद आप उस जल की कुछ बूंदें वापस उस लोटे के अंदर इकट्ठा कर लें, क्योंकि दोस्तों इसकी विशेष कामना रहती है। अब आप भगवान भोलेनाथ को गुड़ का भोग लगाएँ या किसी प्रकार के मीठे का भोग लगाएँ और ऐसा भोग लगाने के बाद आप भोलेनाथ से बस यही मनोकामना मांगे कि आपके घर परिवार के अंदर धन धान्य और खुशियों का आगमन हो। दोस्तों ऐसा करने के तत्पश्चात आप भोलेनाथ को जो जल चढ़ाया है दोस्तों उस जल को आप घर लेकर आ जाएँ और आपके पीने का पानी या अपने घर के अंदर जहां पानी आप स्टोर करते हैं उस पानी के अंदर उस जल को मिला देना चाहिए, क्योंकि दोस्तों साक्षात भोलेनाथ को जो जल अर्पित किया जाता है उसके अंदर एक विशेष प्रकार की महक और विशेष प्रकार की शक्ति होती है। और इस जल को पीने के बाद आपके घर परिवार के अंदर कभी भी किसी प्रकार की कोई दुविधा नहीं रहती है और देखते ही देखते आपके सारे कार्य आसानी से संपन्न हो जाते हैं। दोस्तों आपको इस बात का जरूर ध्यान रखना है, कोई भी उपाय करें 21 दिन की इसके अंदर बाध्यता रहती है और 21 दिन का उपाय करने के बाद ही आपको सकारात्मक परिणाम देखने को मिलते हैं। तो आप 21 दिनों से पहले आपको इन उपायों को नहीं छोड़ना चाहिए ताकि आपके ऊपर किसी प्रकार का कोई नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़े, बल्कि अच्छी चीज़ें देखने को मिले।
दोस्तों, इसी तरह अगर कोई भक्त भोलेनाथ की कृपा चाहता है तो सोमवार के दिन जितना ज़्यादा हो सके आपको अन्न का दान करना चाहिए, जिससे भगवान भोलेनाथ की आपके ऊपर असीम कृपा रहती है और अन्न का दान करने से भोलेनाथ प्रसन्न होते ही होते हैं। साथ ही साथ आपको अन्य देवी देवताओं की कृपा भी मिलती है, क्योंकि दोस्तों सारे दान के अंदर सर्वश्रेष्ठ अन्न का दान माना गया है और बिना अन्न के किसी भी प्रकार की कोई चीज़ संपन्न नहीं होती है। तो उम्मीद करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी अन्य जानकारी देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, ताकि इस प्रकार की जानकारी आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद मित्रों, जय भोलेनाथ मित्रों।